नमस्कार, Swaraj Abhiyan प्रेस विज्ञप्ति दिनांक 4 दिसंबर 2015। दिल्ली सरकार द्वारा लाए जा रहे जनलोकपाल बिल 2015 को Swaraj Abhiyan सिरे से खारिज करता है। 2014 वाला बिल पेश करने की Swaraj Abhiyan की मांग को अन्ना और संतोष हेगड़े समेत पूरे देश का समर्थन। Swaraj Abhiyan के कार्यकर्ता आज इस मुद्दे पर शाम छह बजे विधानसभा पर प्रदर्शन करेंगे। प्रेस वार्ता के दौरान Anna Hazare जी का वीडियो भी चलाया गया। दिल्ली सरकार द्वारा लाए जा रहे जनलोकपाल बिल 2015 को Swaraj Abhiyan सिरे से खारिज करता है। केजरीवाल सरकार ने लोकपाल की नियुक्ति और बर्खास्तगी की प्रक्रिया में आँखों में धूल झोंकने वाले कुछ मामूली संशोधन किए हैं। जनलोकपाल आंदोलन से निकली आम आदमी पार्टी, जो आज पूर्ण बहुमत की सरकार चला रही है, उनसे और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से हमारे निम्नलिखित सवाल है। एक, आप इस बिल को देश का सबसे क्रांतिकारी और मजबूत बिल बता रहे हैं। क्या आप इस बिल में एक भी ऐसा प्रावधान बता सकते हैं जो दूसरे किसी भी मौजूदा बिल से अलग हो, जो कि इसे देश का सबसे मजबूत बिल स्थापित करता हो? दो, क्या आप बता सकते हैं कि 2014 वाले बिल जिसकी मांग Anna Hazare, जस्टिस संतोष हेगड़े और पूरी देश की जनता कर रही है, उसे बदलने की जरूरत आपको क्यों पड़ी? तीन, आप कहते हैं कि 2014 वाले बिल को आपने इसलिए बदल डाला क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने एमिनेंट लोगों को समितियों में रखने पर रोक लगा दी। अगर ऐसा है तो आपने अपने इसी बिल में एमिनेंट लोगों को शामिल क्यों कर लिया? 2014 की बिल में तो कहीं भी एमिनेंट का जिक्र नहीं था। आप देश की जनता को गुमराह क्यों कर रहे हैं? चार, आप पिछले चार सालों से जनलोकपाल में राजनीतिक हस्तक्षेप का विरोध करते रहे, लेकिन आपने लोकपाल के चयन प्रक्रिया में राजनेताओं को इतने अधिकार क्यों दिए? पांच, लोकपाल को पद से हटाने का अधिकार आपने अपने विधानसभा को क्यों दिया? आपने जो मामूली संशोधन किया है उसमें भी अधिकार विधानसभा के ही पास हैं। छह, लोकपाल को स्वतंत्र जांच का विंग बनाने का 2014 वाले बिल का प्रावधान क्यों हटा दिया गया? सात, पिछले बिल से लोकपाल को वित्तीय स्वायत्तता देने वाले प्रावधान क्यों हटा दिए गए? आठ, पिछले बिल से लोकपाल में कामकाज में पारदर्शिता सुनिश्चित करने वाले प्रावधान क्यों हटा दिए गए? नौ, पिछले बिल से मुख्यमंत्री और मंत्रियों को स्पष्ट रूप से लोकपाल के तहत लाने वाले प्रावधान क्यों हटा दिए गए?
दस, अगर दिल्ली सरकार का कोई कर्मचारी दिल्ली की सीमा के बाहर रिश्वत लेता है तो उसकी जाँच कौन करेगा? ग्यारह, कहीं ये सारे प्रावधान एक स्वतंत्र लोकपाल से खुद को बचाने की आपकी कोशिश तो नहीं? 2014 वाला जनलोकपाल बिल पेश करने की Swaraj Abhiyan की मांग को पूरे देश का समर्थन मिल रहा है। हम एक स्वतंत्र लोकपाल के लिए संघर्षरत हैं। यदि दिल्ली सरकार के 2014 वाले जनलोकपाल बिल को भाजपा की केंद्र सरकार अड़ंगा डालती है तो Swaraj Abhiyan भी केंद्र सरकार के खिलाफ आवाज बुलंद करेगी। आज की प्रेस वार्ता को यशवंत प्रकाश, Anna Hazare के निकटतम सहयोगी, शांति भूषण, Prashant Bhushan, Yogendra Yadav और पंकज पुष्कर ने संबोधित किया। प्रेस वार्ता की शुरुआत अन्ना जी के वीडियो से हुई। इसी वीडियो की लिंक आपको हमारे वेबसाइट www.swarajabhiyan.org के न्यूज़ वाले सेक्शन में मिल जाएँगी। जय हिंद, Swaraj Abhiyan मीडिया सेल।